तो भाई आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं Netflix पर लेटेस्ट रिलीज की गई मूवी Bulbbul को। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है अन्विता दत्त ने और प्रोड्यूस किया है अनुष्का शर्मा ने। और इस वीडियो के अंदर आपको ज़्यादा पिक्चर्स नहीं मिलेगी क्योंकि लास्ट टाइम एक हादसा हो चुका है, यानी कि परी मूवी के अंदर मैंने परी Movie Explained करी थी और उस पर कॉपीराइट क्लेम आ गया था। बहुत दिल टूट गया था मेरा उसके बाद, बहुत ही ज़्यादा। मतलब उससे मेरा चैनल बहुत ज़्यादा ग्रो हो सकता था, लेकिन ब्लॉक कर दी गई उस वीडियो को। वेल, बात करें Bulbbul मूवी के बारे में तो ये kind of drama mystery movie है जिसके अंदर सुपर नेचुरल एलिमेंट को मिलाने की कोशिश करी गई है, यानी कि यहाँ पर हॉरर एलिमेंट को मिलाने की कोशिश करी गई है, लेकिन फिल्म के अंदर कोई भी भूत प्रेत देखने को नहीं मिलने वाले, तो पहले से ही आप तैयार हो जाओ इस चीज़ के लिए। वीडियो के अंदर आपको मैं काफ़ी सारे Interesting Facts भी बताऊंगा, तो वीडियो को बिल्कुल अंत तक ज़रूर देख कर जाना। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते यार। YouTube से मुझे बार-बार नोटिफिकेशन आती है कि 50% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है जो आपकी वीडियोस को देखते हैं। तो क्या कर रहे हो भाई, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। लेकिन मैं भी किसको बोल रहा हूँ, मुझे पता है आप लोग सब्सक्राइब नहीं करने वाले। चलो वीडियो की तरफ चलते हैं।
तो फिल्म की कहानी 1881 के बंगाल के एक गांव में शुरू होती है, जहां पर 8 से 9 साल की बच्ची Bulbbul की शादी हो रही थी। बारात में काफी सारे लोग आते हैं, जिसमें से उसकी एज का एक लड़का भी होता है जिसका नाम होता है सत्या ठाकुर। बच्ची Bulbbul रोज की ही तरह अपने घर के बगल के पेड़ के पास में खेल रही होती है अपनी शादी के ड्रेस में ही। बट तभी उसकी आंटी उसे वहां से ले जाती है और तभी उसकी मुलाकात सत्या से होती है। बाद में Bulbbul की शादी होती है और उसको पालकी में बैठाकर ससुराल में ले जाया जाता है। पूरे रास्ते में वो सो रही थी, पर जब जागती है तो उसे बहुत ज्यादा डर लगता है क्योंकि उसके सभी जान पहचान के लोग वहां पर नहीं थे। सत्या की भाभी विनोदिनी उसे डांटकर चुप कराने लगती है, पर तभी सत्या ये कहता है कि शायद से वो डर गई होगी। अब वो उसे शांत करने के लिए एक चुड़ैल की कहानी सुनाता है, जिसमें वो ये कहता है कि कई साल पहले एक चुड़ैल थी, पेड़ पर रहती थी, उल्टे पांव थे उसके, हमेशा शिकार ढूंढती रहती थी, एटसेट्रा एटसेट्रा। अब Bulbbul घर आती है और हमको ये पता चलता है कि Bulbbul की शादी असल में सत्या से नहीं बल्कि उसके बड़े भाई इंद्रनील ठाकुर से हुई है, जो उम्र में उससे लगभग 20 साल बड़ा था। उसका महेंद्र नाम का एक ट्विन भाई भी था जो कि पागल था। इस पागल से ही विनोदिनी की शादी हुई थी। महेंद्र Bulbbul को खिलौना समझकर उससे खेलने लगता है, बट तभी इंद्रनील वहां पर आकर उसे Bulbbul से दूर करता है। Bulbbul उससे नादानी से ये पूछती है कि वो लड़का सत्या कहाँ पर है जिससे उसकी शादी हुई थी। इंद्रनील ये कहता है कि जब वो बड़ी हो जाएगी तब उसको देवर और पति में अंतर पता चलेगा।
अब कहानी 20 साल आगे बढ़ती है और सत्या लंदन से लॉ डिग्री हासिल करके वापस आता है। उसकी हवेली बेसिकली एक फार्म हाउस की तरह थी। घर के आसपास दूर तक आम के पेड़ ही पेड़ थे। वहां की मून लाइट भी रेड कलर की थी, ना कि नॉर्मल वाइट। वापस आते वक्त उसकी घोड़े गाड़ी का चालक ये कहता है कि ये जगह ठीक नहीं है क्योंकि वहां पर एक चुड़ैल रहती है जो सबको मार देती है। सत्या उस चीज को सुपरस्टिशन कह के इग्नोर करता है और गाड़ी में ही सो जाता है। कुछ देर बाद उसकी गाड़ी के सामने अचानक से ही एक पेड़ गिरता है। ड्राइवर डर के उसे हटाने जाता है और तब एक उल्टी लटकी हुई परछाई हमें सत्या के सामने दिखाई देती है और वो नींद से जाग जाता है और उसको ये पता चलता है कि वो सो गया था। अगले दिन वही ड्राइवर अपनी दो पत्नियों को लेकर ठकुराइन Bulbbul के सामने आता है। उसने दूसरी शादी कर ली थी और वो Bulbbul को ये कहता है कि वो दोनों को खुश रखेगा। ये वही Bulbbul बच्ची थी जो कि अब बड़े होकर ठकुरायन बन के हवेली संभाल रही थी। Bulbbul उसे दोनों को खुश रखने की वार्निंग देकर वापस भेज देती है। सत्या Bulbbul से मिलता है और उसका हालचाल पूछता है। वो पांच साल बाद यहाँ पर लौटा था। तभी फ्लैशबैक में ये दिखाया जाता है कि बचपन में वो दोनों एक साथ खेला करते थे और Bulbbul को सत्या पर क्रश था, एज उसने अपने पति के रूप में बचपन में ही उसको देखा था। सत्या देखता है कि Bulbbul का स्वभाव बिल्कुल बदल गया है। वो एकदम बोल्ड हो गई थी अठारह सौ इक्यासी के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से। उसका ड्रेस, गहने सब कुछ काफी ज्यादा क्लासी था। इसे देखकर सत्या को थोड़ा सा शौक लगता है। अब यहाँ उसके भाई महेंद्र का मर्डर हो गया था और इंद्रनील ठाकुर घर छोड़कर चले गए थे। इस चीज का कारण मैं जल्दी ही आपको बताऊंगा। अब वो दोनों विनोदिनी से मिलने जाते हैं। यहाँ पर एक कुप्रथा सती के तहत विनोदिनी अपना सर मुंडवाकर व्हाइट साड़ी पहनकर विडो आश्रम में रह रही थी, वो भी माला जपते हुए। वो भी ये कहती है कि चुड़ैल ने ही महेंद्र का मर्डर किया था और वो भी दुर्गा अष्टमी के दिन, लेकिन Bulbbul यहाँ पर हंसती रहती है। उसी रात सत्या शिकार के लिए जा रहा था क्योंकि उसको चुड़ैल वाली बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं था। वो देखता है कि एक आदमी Bulbbul के पैरों को अपनी थाई पर रखकर ट्रीटमेंट दे रहा था। उसका नाम डॉक्टर सुदीप था और वो Bulbbul का पर्सनल डॉक्टर था, I mean real personal. Bulbul उसका इंट्रोडक्शन सत्या से कराती है, लेकिन सत्या को ये चीज पसंद नहीं आती। खैर डॉक्टर सुदीप जाने लगता है और कहता है कि उसे मास्टर दिनकर के घर भी जाना है। सत्या का कहना था कि वो तो बड़े ही भले आदमी हैं। Bulbbul सार्कास्टिकली हंसते हुए ये कहती है कि उसकी पत्नी से पूछो कि वो कितना भला आदमी है, उसकी टूटी हुई हड्डियां बताएंगी। बाद में सत्या Bulbbul को पर्दा करने के लिए एक फ्री एडवाइस देता है, जिस पर Bulbbul फिर से हंसकर उसे शिकार पर जाने के लिए कह देती है। अब सत्या मास्टर दिनकर और कुछ लोगों के साथ शिकार पर जाता है। बाकी सभी लोग चुड़ैल की स्टोरी से डरे हुए थे, पर सत्या फुल कॉन्फिडेंस में था। कुछ ही देर बाद वो परछाई अब दिनकर के पीछे पड़ जाती है, उस पर हमला करके उसे घसीटते हुए खंडर में ले जाती है। डॉक्टर सुदीप उसी खंडर के पास थे और वो उस परछाई को देखकर उस खंडर में जाते हैं उसका पीछा करने के लिए। जब वो वहां जाते हैं तो वहां पर कोई भी नहीं होता।
सत्या भी अब दौड़ते हुए वहां पर आता है और तभी उन दोनों को बाकी लोगों की आवाज सुनाई देती है। वो देखते हैं कि मास्टर दिनकर को मार के पेड़ पर उल्टा लटकाया गया था एंड he was dead. ये देखकर डॉक्टर सुदीप पुलिस को बुलाने की एडवाइस देता है। अगले दिन सत्या Bulbbul से ये कहता है कि ये किसी आदमी का काम है, चुड़ैल का नहीं। बट तभी Bulbbul ये कहती है कि औरत भी तो हो सकती है। इस पर सत्या हंसते हुए ये कहता है कि औरत के अंदर इतनी ताकत नहीं होती। अब वहां पर विनोदिनी भी आती है जिसे सत्या ने ही बुलाया था। महेंद्र की बरसी आ रही थी जिसके चलते वो पूजा करना चाहता था। यहाँ पर सत्या को डॉक्टर सुदीप पर शक होता है और वो विनोदिनी से पूछता है कि कब से वो यहाँ पर आ रहा है। विनोदिनी यहाँ पर नमक मिर्ची लगाकर ये कहती है कि इंद्रनील भाई साहब के जाने से पहले ही वो यहाँ पर आ रहा है और अब तो वो दोनों काफी ज्यादा क्लोज हैं। अब यहाँ पर फ्लैशबैक के कुछ सीन्स दिखाए जाते हैं। Bulbbul और सत्या बड़े हो चुके हैं। Bulbbul सत्या को काफी पसंद करती थी और अपना सारा फ्री टाइम उसके साथ ही बिताती थी। वो दोनों मिलकर एक किताब भी लिख रहे थे। इंद्रनील भी इन दोनों की क्लोजनेस को नोटिस करता है और थोड़ा सा जेलस फील करने लगता है। विनोदिनी भी इंद्रनील के फीलिंग्स पर अपना तड़का डालती है, बेसिकली उसको भड़काने लगती है। फाइनली इंद्रनील तंग आकर सत्या को लॉ की पढ़ाई करने के लिए लंदन भेजने का डिसीजन लेता है, जिससे Bulbbul काफी ज्यादा दुखी हो जाती है और अंदर से टूट जाती है। अब इंद्रनील कुछ दिन के लिए सत्या को लेकर कोलकाता चला जाता है और वहीं से उसको लंदन भेज देता है, जिससे वो बिल्कुल ही टूट गई थी। इसी बीच Bulbbul अपनी किताब को पूरा कर लेती है और जब इंद्रनील वापस अकेले आकर Bulbbul को सत्या की खबर देता है तो वो अपने दुख में उस किताब को जला देती है। इंद्रनील को एहसास होता है कि उसकी वाइफ हमेशा से ही सत्या को ही प्यार करती थी। यहाँ पर एक सीन में यह दिखाया गया है कि इंद्रनील का भी अफेयर विनोदिनी के साथ हमेशा से था, पर जब वो ये देखता है कि उसकी वाइफ का भी अफेयर चल रहा है तो वो सहन नहीं कर पाता। उसी रात वो गुस्से में Bulbbul के बाथरूम में जाता है और एक मेटल रॉड से उसके पैरों को खराब कर देता है। अगले दिन डॉक्टर सुदीप को बुलाया जाता है और वो Bulbbul का प्लास्टर करता है। वो अभी भी होश में नहीं रहती और इस चीज के गिल्ट में आकर इंद्रनील घर छोड़कर चला जाता है। उसका ये कहना था कि उसके लिए यहाँ पर अब कुछ भी नहीं बचा है। मूवी अब प्रेजेंट में आती है और हवेली के पास एक और खून होता है जो कि एक बूढ़े आदमी का था। पुलिस कांस्टेबल सत्या को एविडेंस दिखाकर ये कहता है कि एक बच्ची का ये कहना है कि उसने खून होते हुए देखा है और ये देवी काली माँ ने किया है। यहाँ पर वो एक बात को नोटिस करता है कि उन एविडेंसेस में डॉक्टर सुदीप का भी सिग्नेचर था जिसने बॉडी को एग्जामिन किया था। एक और कोइंसिडेंस के तहत वो भी दूसरे केस के सिलसिले में वहीं पर था। अब सत्या का शक यकीन में बदल जाता है कि डॉक्टर सुदीप ही खून कर रहा है और चुड़ैल के नाम से सबको डरा रहा है। अब एक और सीन में सत्या डॉक्टर सुदीप और Bulbbul को एक साथ क्लोज होते हुए देखता है। इससे चिढ़कर वो Bulbbul से सीधे सीधे पूछता है कि उसका और डॉक्टर सुदीप का क्या रिलेशनशिप है, क्या वो अकेलेपन के कारण भावनाओं में बहक गई थी और वो उसको हवेली छोड़कर मायके जाने के लिए कहता है। उसका ये भी कहना था कि उसने अपने बड़े भाई को इस बारे में बता दिया है। इस पर Bulbbul जोर जोर से हंसते हुए ये कहती है कि तुम सब एक जैसे ही हो। यहाँ पर फिर से Bulbbul का एक और फ्लैशबैक दिखाया जाता है।
एक रात को महेंद्र बुलबुल के रूम में जाकर उसका रेप कर देता है, एज वो ये सोचता है कि वो एक गुड़िया है। वो अभी भी बेड रिडन थी, रेजिस्ट नहीं कर पाती और उसके कुछ पल के बाद ही फ्रैक्चर के दर्द के कारण से वो बेहोश हो जाती है। हमको इस बीच देवी काली माँ की इमेज दिखाई देती है और मून भी अब व्हाइट से रेड हो जाता है। ये पूरा गांव चांद की लाल रोशनी से ढक जाता है। इसके बाद बुलबुल को होश आता है और वो जोर से चिल्लाती है जैसे कि उसके अंदर देवी काली माँ आ गई हो। ये गंदी हरकत करने के बाद महेंद्र भागकर अपने रूम में आता है और विनोदिनी को सब पता चल जाता है कि उसने क्या किया है। अगले दिन वो बुलबुल को क्लीन करती है और कहती है कि उसको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, ठाकुरों के यहाँ पर ऐसा चलता है और हवेली में बड़े बड़े राज दफन हैं। उसके बाद जब डॉक्टर सुदीप बुलबुल को आकर चेक करता है तो उसे उसकी हालत समझ में आती है। वो हेल्प करने जाता है पर बुलबुल मना करती है और इसी मोमेंट से उनकी दोस्ती हो गई थी, as he was very helpful. अब प्रेजेंट में विनोदिनी बुलबुल को दुर्गा अष्टमी के दिन महेंद्र की बरसी की पूजा पर ले जाती है। वहां पर सत्या के ड्राइवर का बेटा उसे ये कहता है कि उसके पिता ने अपनी पहली बीवी यानी कि उसकी माँ को सेकंड वाइफ के कहने पर घर से बाहर निकाल दिया है। इससे उसकी माँ ने सुसाइड कर लिया है और वो उसकी हेल्प मांगता है। इधर सत्या फाइनली डॉक्टर सुदीप पर बंदूक तान कर उसे अरेस्ट करता है और उसको अपनी घोड़ा गाड़ी में कोलकाता ले जाने लगता है ताकि वो उसको कोर्ट में पेश करके सजा दिलवा सके। वो रास्ते में पूछता है कि क्या उसे डर नहीं लगता। डॉक्टर सुदीप कहता है कि उसने कोई खून नहीं किया है और यहाँ पर वो उस पर बुलबुल के पास आने की खुंदस निकाल रहा था, जो कि बेसिकली गलत था एज वो बस दोस्त थे। सत्या कहता है कि वो मान लेगा कि वो इनोसेंट है यदि कोई चुड़ैल उसके सामने वाकई में आकर खड़ी हो जाए। तभी अचानक से उसकी गाड़ी रुकती है और उसका ड्राइवर चिल्लाते हुए मारा जाता है। सत्या बंदूक लेकर बाहर जाता है और वहां पर वो चुड़ैल खड़ी हुई थी। वो उस पर गोली चलाता है और वो धुएं में कहीं पर गायब हो जाती है। सत्या उसके पीछे भागता है और दोस्तों अब यहाँ पर खुलते हैं असली पत्ते। डॉक्टर सुदीप को बुलबुल उस चुड़ैल के रूप में एक पेड़ के ऊपर खड़ी हुई दिखाई देती है। उसने एक रेड कलर का ड्रेस पहना हुआ था और उसको गोली भी लगी हुई थी। डॉक्टर सुदीप को ये देखकर शौक लगता है कि हवेली की बड़ी बहू ही चुड़ैल है। बाद में सत्या वहां पर आता है और ये कहता है कि हाँ चुड़ैल है, वो गलत था। वो डॉक्टर सुदीप को जाने के लिए कहता है। अब वो खुद उसका शिकार करने अपनी मशाल और बंदूक लेकर जाने लगता है, पर डॉक्टर सुदीप उसे रोकने जाते हैं और वो लड़ने लगते हैं। सत्या के मशाल से पूरे के पूरे फार्म हाउस में आग लगने लगती है, यानी कि पूरे जंगल में, जो कि बेसिकली इन ठाकुर्स का ही था। सत्या पूछता है कि एक शैतान से इतनी हमदर्दी क्यों? डॉक्टर सुदीप कहता है कि वो शैतान नहीं देवी है और वो उसकी खास है, बड़ी बहू है, बट सत्या इन बातों पर ध्यान नहीं देता। अब फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि बुलबुली देवी है सभी औरतों के लिए और देवी ने यानी कि बुलबुल ने ही महेंद्र का, मास्टर दिनकर का, वो बूढ़े आदमी का और ड्राइवर का खून किया था।
Bulbbul को ही देखकर उस बच्ची ने देवी काली माँ कहा था। उसके पैर उल्टे इसलिए थे क्योंकि पैर टूटने के बाद वो उल्टे और सीधे दोनों हो जाया करते थे, या फिर उसने उनको उल्टा जुड़ने दिया होगा। सत्या पूरे फार्म हाउस को आग लगाता है और तब उसको डॉक्टर सुदीप दिखता है। वो कहता है कि मेरी तो वो सिर्फ एक दोस्त थी, पर तुम्हारी तो वो भाभी थी बचपन से। और तब जाकर सत्या की ट्यूबलाइट जलती है और उसको पता चलता है कि Bulbbul ही देवी है। वो शौक में आकर बहुत तेजी से चिल्लाता है। देवी यानी कि Bulbbul उन पेड़ों पर बैठी रहती है और बस वो जलकर राख बन जाती है। एंड में आकर कहानी एक साल आगे बढ़ती है। सत्या अपने बड़े भाई इंद्रनील को एक लेटर लिखता है और ये कहता है कि वो उसके जैसा नहीं बनना चाहता, या फिर शायद से वो उसके जैसा बन गया है। इंद्रनील अपनी हवेली में आता है जो कि अब वीरान पड़ी हुई थी। रात में सोते वक्त देवी अंगारों में से प्रकट होती है और इंद्रनील उसको देखकर डर जाता है क्योंकि वो कोई और नहीं बल्कि Bulbbul थी। और बूम, मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी Bulbbul फिल्म की कहानी। मूवी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है और अच्छी चीज़ों के बारे में बात करें तो म्यूज़िक अच्छा था। सभी एक्टर्स और एक्ट्रेस ने एक्टिंग काफ़ी लाजवाब करी है, स्पेशली Bulbbul यानी कि तृप्ति दिमरी ने, और बाकी सबने तो बढ़िया काम किया ही है। यहाँ पर एक सोशल मैसेज देने की भी कोशिश की गई है जो कि अच्छा था। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ये थी कि पर्सनली मैंने 10 मिनट्स के अंदर ही कहानी को प्रिडिक्ट कर दिया था कि Bulbbul ही ये सब कर रही होगी, कुछ ना कुछ उसके साथ में गलत ज़रूर हुआ होगा। ऑनेस्टली ये कोई हॉरर मूवी नहीं है बल्कि एक dark fantasy fairy tale movie है जो कि सोशल इशू को दर्शाने वाली कहानी बयां करती है। और मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि ये जो हॉरर एलिमेंट है वो काइंड ऑफ एक मार्केटिंग गिमिक है ताकि बहुत सारी ऑडियंस अट्रैक्ट हो। और वो चीज़ मेरे हिसाब से गलत नहीं है क्योंकि हर कोई चाहता है कि उसकी मूवी या फिर वीडियो हमेशा वायरल हो। बट यहाँ पर अच्छी चीज़ ये है कि फिल्म अच्छी थी। यहाँ पर पेट्रियार्की यानी कि पुरुष प्रधान समाज पर फिल्म बनी हुई है। फिल्म की स्टोरी बताती है कि कैसे भारतीय इतिहास में औरतों को ट्रीट किया जाता था, जिसमें हॉरर और कोलकाता फोल्कलोर का तड़का लगाने की कोशिश की गई है, जिसमें ये काइंड ऑफ सक्सेसफुल भी रहे और मेरे हिसाब से नहीं भी रहे। देखो साफ है कि अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भूत प्रेत चुड़ैल और परी जैसी कहानी होगी, देन आप डिसअपॉइंट हो जाएंगे मेरी तरह। लेकिन उन सबको हटा दिया जाए तो मूवी काफी अच्छी है, आप एक बार इसको जरूर देख सकते हैं। यहाँ पर एक वार्निंग ये है कि प्लॉट स्लो है और नॉन लीनियर वे में है। If you like these kind of movies then go for it. कुछ नेगेटिव चीजों के बारे में बात करूं तो मून लाल दिखाया जाता है, जो कि मेरे हिसाब से ये दर्शाता है कि ब्लड शेड हुआ था, वो भी इनोसेंट पीपल का। बट मेरे हिसाब से यहाँ पर कुछ सीन्स के अंदर मूवी बहुत ज़्यादा डार्क है और कुछ जगहों पर बहुत ही ज़्यादा लाल लाल आता है, जो कि अच्छा नहीं लगता। अब दोस्तों मैं कुछ चीज़ें आपको समझाता हूँ और मेरी पर्सनल थ्योरी Bulbbul के बारे में क्या कहती है। तो जब Bulbbul का रेप महेंद्र ने किया था तो उसके तुरंत बाद ही हम ये देखते हैं कि Bulbbul काइंड ऑफ अनकॉन्शियस या फिर मर गई थी, एज वो रेस्पॉन्ड नहीं कर रही थी। उस वक्त मून अचानक से ही पूरा का पूरा लाल हो जाता है और अचानक से ही देवी काली माँ Bulbbul के अंदर आती है और अचानक से Bulbbul गुस्से में चिल्लाते हुए उठती है।
जो कि देवी काली माँ के गुस्से को दर्शाता है। कोलकाता के फोल्कलोर की बात करें तो काफी पहले ये माना जाता था कि अगर कोई न्यूली मैरिड युवती दुर्गा अष्टमी के आसपास मारी जाती है तो माना जाता है कि देवी काली माँ उस युवती को जिंदा करके उसके अंदर आ जाती है और राक्षसों का वध करती है, जो कि ऑब्वियसली इस फिल्म के अंदर इंद्रनील, महेंद्र और उसके जैसे लोगों के रूप में थे। और यही कारण था कि Bulbbul पेड़ों पर आसानी से ऐसे उछल कूद कर पा रही थी और उसके पैर उल्टे और सीधे दोनों हो सकते थे। बेसिकली देवी काली माँ का आशीर्वाद उस पर था। गांव की औरतों पर जो कोई अत्याचार किया करता था तो वो उसी को मारा करती थी। उसके बिहेवियर में जो बदलाव आया था वो इसी कारण से था। इनफैक्ट उसका जो पूरा एटीट्यूड था वो किसी देवी से कम नहीं था। वो पीकॉक से बने पंखे से खुद को हवा करती थी, फेदर्स एंड ऑल। ये सब चीजें साफ साफ इंडिकेट करती हैं कि वो देवी काली माँ के रूप में थी। इसलिए ही डॉक्टर सुदीप उसको देवी कह के बोलता है। मूवी के एंड में हम ये देखते हैं कि Bulbbul अंगारों से जुड़कर एक बर्निंग स्पिरिट के रूप में इंद्रनील के पास आती है। तो मेरे हिसाब से Bulbbul की शक्तियां सिर्फ और सिर्फ इस गांव तक सीमित थी। जैसे ही इंद्रनील वापस आया तो वो उसको सजा देने वापस आ गई। एंड ये एक काइंड ऑफ हॉरर एलिमेंट के रूप में एक बोनस था हम सभी के लिए। एंड में हमने एक और चीज नोटिस की, Bulbbul जलते हुए पेड़ों को देख रही थी तो वो काफी दुखी थी क्योंकि उसको बचपन से ही आम के पेड़ों से काफी ज्यादा प्यार था। In fact she loved mangoes a lot. मेरे हिसाब से कोलकाता में ब्लैक मैजिक और ये सब चीजें काफी ज्यादा मानी जाती हैं, तो उसको दिखाने के लिए ये फिल्म है। अगर मैं हॉरर वाली चीज को अलग रख दूं तो मूवी काफी अच्छी है। फीमेल पर हो रहे अत्याचारों के लिए ये फिल्म बनाई गई है and I get the point, लेकिन यहाँ पर ये जो हॉरर है वो काफी डिफरेंट टाइप का हॉरर है। एक बात और, जब चांद लाल रंग का होता है तब Bulbbul अपने रूम में चिल्लाती है और उसका रूम कश या कांस के फूलों से भर जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि बंगाल में दुर्गा पूजा कश के फूलों से ही होती है। यहाँ पर कश फ्लावर्स काली माँ के एक रूप को सिंबलाइज करते हैं। हिंदू शास्त्र में डाकिनी काली माँ की शक्ति का एक रूप है जो कि इटर्नल होता है। मान्यता के मुताबिक अत्याचार से मरी हुई औरतों को इंसाफ देने के लिए देवी माँ डाकिनी के रूप में आती हैं। यहाँ पर डाकिनी जो है वो फायर की देवी है जिसकी साधना अघोरी करते हैं। डाकिनी की कथाएं हमें बुद्धिज्म और नेपाल के फोल्कलोर्स में भी मिलती हैं और इसलिए ही मूवी के अंत में Bulbbul इंद्रनील के सामने डाकिनी के रूप में प्रकट हुई थी। इस मूवी से जुड़े हुए कुछ Interesting Facts ये हैं कि फर्स्टली सती प्रथा को दिसंबर फोर्थ 1829 को ही British governor general Lord William Bentinck ने the Bengal Sati regulation act के तहत सती को बैन कर दिया था। फिल्म में दिखाया गया है कि सती 1881 में भी जारी था, जो कि काफी ऑड सा लगता है, लेकिन उस वक्त ठाकुर या फिर बड़े स्तर के लोगों से सब डरते थे, तो हो सकता है कि चुपके चुपके ये चीज की जाती होगी और डर से लोग इन चीजों की शिकायत नहीं करते होंगे।
फिल्म के अंदर देवी यानी कि Bulbbul औरतों को तंग कर रहे आदमियों को मार रही थी, पर विनोदनी का क्या? उसे और उसकी जैसी औरतों को क्यों सती रहने दिया गया? वो भी तो इस प्रथा की एक विक्टिम ही थी। क्या वो वुमेन हैरेसमेंट नहीं है? क्या ये देवी का काम नहीं है कि कुप्रथा को रोका जाए? क्या राइटर ने यहाँ पर बड़ी गलती की या फिर विनोदनी को उसकी चुगलबाजी की सजा दे रही थी देवी? आपको क्या लगता है? Do let me know in the comment section. And हाँ, आपको यहाँ पर एक चीज का डाउट होगा कि उस बूढ़े व्यक्ति को क्यों Bulbbul ने मारा था। तो उसने अपने से 50 साल की छोटी उम्र की लड़की से शादी की थी और वो उसका शोषण कर रहा था, इसलिए ही उसने ऐसा किया। अंत में Bulbbul की स्पिरिट आग के अंगारों से जुड़कर इंद्रनील के सामने आ जाती है, जिसका मतलब हो सकता है कि जो फोल्कलोर वहां पर चल रहा था वो असल में हो गया। अब Bulbbul कुछ लोगों के लिए चुड़ैल और कुछ लोगों के लिए देवी बन के हमेशा वहां पर रहेगी। I believe कि वो बस इंद्रनील को ही सजा नहीं दे पाई थी, इसलिए ही उसकी रूह वहां पर अंत में उसको सजा देने के लिए आई थी। बट ऑब्वियसली ये मेरा एक अनुमान है, एज इस सीन के तुरंत बाद ही फिल्म कट हो गई थी। फिर भी मैं आपको ये कहूंगा कि आप एक बार मूवी को जरूर देखें विदाउट एक्सपेक्टिंग भूत प्रेत। कुछ मोमेंट्स आपके दिल को जरूर छू जाएंगे, but yes, plot is very predictable and very slow. खैर, आप सबका क्या ख्याल है? Do let me know in the comment section. Video पसंद आई हो तो लाइक कर देना, comment करना और सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना। यूट्यूब बार बार मुझे मैसेज करते हैं कि कुछ करो भाई साहब, वीडियो देखने वालों में से 50% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है। लाल रंग का बटन है, सब्सक्राइब कर दो और 5 लाख सब्सक्राइबर करवा दो यार। Instagram पर फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलना। User ID is ghost series one four seven. तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।